नमस्कार विद्यार्थियों, मैं मक्खन गोयल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने iti study के यूट्यूब चैनल पर, जहां आपको आईटीआई संबंधी संपूर्ण जानकारी मिलेगी। विद्यार्थियों, अगर आप हमसे WhatsApp पर Telegram से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप WhatsApp पर Telegram ग्रुप से आपसे जुड़ सकते हैं। आज का अपना टॉपिक रहेगा Engineering Drawing, जो आईटीआई की सभी ट्रेड के लिए इंपॉर्टेंट है और कॉमन भी है। तो आज का अपना टॉपिक रहेगा pentagon by semicircle second method, यानी semicircle फर्स्ट अपन ने लास्ट वाली क्लास में किया था। आज अपना जो मेथड रहेगा pentagon by semicircle second method, यानी Pentagon का निर्माण करेंगे पंचभुज का, और अपनी विधि रहेगी semicircle सेकंड। तो आपको सबसे पहले दिया होगा एक भुजा की माप। तो सबसे जैसे अपन ने माना भुजा की माप अपने पास में 70 mm की है, तो सबसे पहले आपको 70 mm की एक रेखा ड्रॉ करनी होगी जिसका नाम अपन ए बी रख देंगे। तो अपन स्केल की सहायता से 70 mm की एक रेखा को बना लेते हैं कुछ इस तरीके से, और अपन इसका नामकरण कर दिया ए व बी। अब आपको क्या करना होगा, प्रकार की सहायता से इस पे अर्धवृत्त का निर्माण करना है, यानी आपको ए पर प्रकार की नोक रखकर बी तक बढ़ाना है और प्रकार खोलना है कुछ इस तरीके से, और फिर आपको इस पे आप एक अर्धवृत्त का निर्माण कर दोगे। यानी मैंने प्रकार को ए पर रखा और बी तक बढ़ाया और मैं एक अर्धवृत्त का निर्माण किए जा रहा हूँ कुछ अपना इस तरीके से। ठीक है विद्यार्थियों, अब अपना सेकंड स्टेप भी सेम रहेगा कि अपन को इस अर्धवृत्त की परिधि के समान टुकड़े करने होंगे, और अर्धवृत्त की समान परिधि का टुकड़ा का फॉर्मूला आप सभी को पता है भाई, वृत्त की परिधि हो तो अपन उसके लिए टू पाई आर फॉर्मूला बटे फाइव, ये अपने पास अर्ध की है तो बटा दो भी कर देंगे, यानी दो बराबर टुकड़े, तो पाई बटे आर, जो पाई का मान हो गया बाईस बटे सात, आर का मान हो गया सत्तर एम एम, और टुकड़े करने आपको पाँच, क्योंकि अपन पंचभुज का निर्माण कर रहे हैं, अगर षष्ठभुज होता तो छह टुकड़े करते। फिर अपन इसको काट देंगे तो अपना एक टुकड़े का भाग आ जाएगा 44 एम एम। तो मैं आपको बताऊं कि वापस अपन अपने प्रकार को 44 यानी चौवालीस एम एम का खोलेंगे और इस अर्धवृत्त की परिधि पर पाँच बराबर टुकड़े, पाँच बराबर चाप काटेंगे। आप स्केल की सहायता से अपने प्रकार को इस तरीके से अपन खोल लेंगे और फिर अपन जो बिंदु बी है, बिंदु बी से स्टार्ट करेंगे और इसको बराबर पांच चाप काट देंगे और इसको पांच बराबर भागों में बांट देंगे कुछ इस तरीके से।
ये हो गए अपने इसके पाँच। इसकी नंबरिंग कर देते हैं अपन अपना। तो ज़ीरो, वन, टू, थ्री, फोर और ये आपका फाइव। अगला स्टेप अपना अलग रहेगा और वो स्टेप क्या रहेगा कि आपको बिंदु ए को दो से मिलाना है। यानी जो आपका बिंदु ए है, इसको अपन किससे मिला देंगे? दो से मिला देंगे कुछ इस तरीके से आपका ध्यान दीजिएगा लंबी रेखा के द्वारा। इसी तरीके से मैं बिंदु नंबर तीन जो अपन ने मार्किंग किया था, उसको भी अपन किससे मिला देंगे? ए से अपना मिला देंगे और रेखा को थोड़ा लंबा बढ़ा देंगे। इसी तरीके से अपन बिंदु नंबर जो आपका चार है, उसको भी बिंदु ए से मिलाएँगे और रेखा को थोड़ा सा अपन आगे बढ़ा देंगे लंबा कुछ इस तरीके से। पुनः मैं आपको बता दूँ, रफ कार्य आप अपना रफ कॉपी के अंदर करेंगे, सीट के ऊपर आप किसी तरीके से रफ कार्य ना करें। इतना काम होने के बाद अब आपको अगला स्टेप क्या रहेगा कि वापस आपको अपना प्रकार लेना है और प्रकार को 70 mm का खोलना होगा, यानी जो अपनी एक भुजा है उतना ही अपन प्रकार को खोलेंगे। जैसे ही आपका प्रकार अपन ने बिंदु ए को बी तक बढ़ाकर खोल लिया, अगला स्टेप अपना क्या रहेगा कि मैं बिंदु बी पर प्रकार रखूंगा और जो रेखा चार से होके जा रही है, यानी ये देखिए रेखा जो चार बिंदु से होके जा रही है नंबरिंग पे, इस रेखा पर मैं एक चाप काट दूंगा कुछ इस तरीके से, आप ध्यान दीजिएगा। और अब वापस बिंदु दो पर आएंगे और एक चाप अपन काट देंगे रेखा जो तीन बिंदु से होके जा रही थी। ध्यान दीजिए जो ए से आप देख रहे हैं, ए से ये तीन नंबर जो रेखा जा रही है, ये जो आगे बढ़ रही है, अपन इसके ऊपर एक चाप काट देंगे कुछ इस तरीके से विद्यार्थियों। अब देखो क्या करना होगा, इन रेखाओं को अपन थोड़ा आगे बढ़ाएं ताकि ये चाप के द्वारा काटी जाए। अब जो बिंदु आपको प्राप्त हुए ना, ए बी, ये हो जाएगा सी, ये हो जाएगा आपका डी और ये हो जाएगा आपका ई और ये हो जाएगा आपका ए। अब इन बिंदुओं को आपस में आप मिला दें स्केल की सहायता से कुछ इस तरीके से, ध्यान दीजिएगा। आप इन बिंदुओं को मिलाने में आपके पास अगर ब्लैक मार्कर है तो आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं विद्यार्थियों। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि आपने देखा होगा, यानी आपने पिछले अगर प्रीवियस ईयर के एग्जाम पेपर देखे हैं तो उसके अंदर पंचभुज से संबंधित क्वेश्चन आता है। यानी एक ऐसी आकृति आएगी कि पंचभुज का निर्माण करो जिसमें आप semicircle फर्स्ट मेथड का यूज करना है या semicircle second method का यूज करना है या वृत्त के अंदर, वृत्त के बाहर या चाप विधि, सब विधियां अपन पढ़ेंगे। आज जो अपनी दूसरी विधि है semicircle 2nd Method, तो इसमें देखिए अपना पंचभुज का निर्माण हो गया। देखिए आप ए बी सी डी और ई, इस तरीके से ये अपनी पंचभुज की आकृति आपको प्राप्त हुई है। विद्यार्थियों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर फिर भी आपका कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट करें, आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। आप हमसे WhatsApp से जुड़िए, Telegram से जुड़िए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। और विद्यार्थियों, अगर आप अच्छे से ड्राइंग सीखना चाहते हैं तो जो ड्राइंग मैं आपको बनवा रहा हूं तो वो ड्राइंग आप रियल में अपनी ड्राइंग शीट पे बनाएं और प्रैक्टिस करें। तो ये हो जाएगी आपकी ड्राइंग पंचभुज का निर्माण semicircle 2nd Method के द्वारा। विद्यार्थियों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।